अभी हाल फिलहाल एक परीक्षा हुई थी Patna High Court में, उसके क्वेश्चंस को आज डिस्कस करेंगे। उसमें 25 क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, इसमें मैथ सेक्शन से 15 और Reasoning से 10 क्वेश्चन था। आज मैथ वाला सेक्शन कवर करेंगे। यदि संख्या 1005 x4 8 से पूरी तरह विभाज्य विभाज्य है तो x के स्थान पर सबसे छोटा पूर्णांक क्या होगा, ये मैंने आपसे पूछा है। ये क्वेश्चन है, देखिए यहाँ। तो कोई भी संख्या 8 से पूर्ण रूप से विभाजित होने के लिए अंतिम तीन अंक जो है वह 8 से करना चाहिए। जब 2 से विभाजित होने की बात करते हैं तो अंतिम अंक 0, 2, 4, 6, 8 होना चाहिए। जब 4 से विभाजित की बात करते हैं तो अंतिम दो अंक 4 से पूरी तरह से विभाजित होना चाहिए। तीन अंक 8 से कटने के लिए अंतिम तीन अंक, 16 से कटने के लिए अंतिम चार अंक, ऐसे करके चलना पड़ता है। तो यहाँ पर जब कहा गया कि अंतिम 8 से आपको विभाज्य है तो अंतिम तीन अंक आपका 8 से कटना चाहिए। सबसे छोटा पूर्णांक की बात करेंगे तो यहाँ पर अभी जो अवेलेबल ऑप्शन है हम इन्हीं की चिंता करें, क्योंकि आप 0 1 2 3 4 करते हुए पूरा नहीं चलने का जरूरत है, तो यहाँ माइनस तो यूज कर नहीं सकते हैं हम लोग, इसलिए 504 504 चलेंगे। 8 से विभाजित होगा, 8 गुना छः अड़तालीस, दो बचेगा 24, 8 गुना 3, यानी यहाँ पर शून्य अगर हम डाल देंगे तो यहाँ पर आपका 8 से ये पूरी तरह से विभाजित होगा। तो ये आपका आंसर था इसमें। किसी संख्या को 4 से भाग देने पर भागफल तथा शेषफल का योग 8 है तथा इनके वर्गों का योग 34 है। तो ऐसा नंबर आपको लेना है कि जो 4 से भाग देंगे तो यहाँ पर जो आएगा और यहाँ जो आएगा, इन दोनों का जोड़ जो होगा वह आपका आना चाहिए था, योग आपका है, इनके वर्गों का योग 34 होना चाहिए और इनका खुद का योग जो है वह 8 होना चाहिए, और यहाँ पर का जो स्क्वायर होगा उसका जोड़ जो है वह 34 आना चाहिए। तो अवेलेबल ऑप्शन से ही काम कीजिएगा, वो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा उस केस में। तो अगर हम यहाँ 23 लेते हैं तो 4 गुना 5 यह 20 होता और यहाँ 3 रिमाइंडर होता। तो इन दोनों का जोड़ 5 और 3 का जोड़ 8 हो गया, और इसका स्क्वायर चलेंगे 25 होगा और इसका स्क्वायर चलेंगे तो 9 होगा, 25 और 9 34 हो जाएगा। तो इसका आंसर आपका था, यहाँ पर हम 23 रखेंगे तो यह आपके प्रश्न के अनुसार फुलफिल होगा। एक तीन अंकों की संख्या 2a3 को जब आप 326 में जोड़ते हैं तो रिजल्ट आपका 5b9 प्राप्त होता है, जो 9 से पूर्णतया विभक्त होना चाहिए, यानी ये नंबर आपका 9 से पूरी तरह से कट जाना चाहिए।
तो यहाँ पर देखिए इन दोनों को जोड़ना है, तीन और छह मिलकर के नौ होगा, ये दो और तीन मिलकर के यहाँ पर पांच होगा। तो निश्चित रूप से इन दोनों को अगर जोड़ेंगे तो यहाँ एक आपके पास ऐसा रिजल्ट आना चाहिए जो आपको नौ से पूरी तरह विभाजित हो जाए। तो आप ये नहीं कहेंगे कि यहाँ छह लिखेंगे तो यहाँ दो घटेगा तो चार आ जाएगा, ये नौ से कटना है। किसी भी संख्या को नौ से विभाजित होने के लिए इनका जोड़ जो है वह नौ रहना चाहिए। इनका जोड़ जो है वह नौ से पूरी तरह विभाजित होना चाहिए। जैसे पाँच, नौ पाँच चौदह, तो यहाँ पर चार अगर लिखेंगे तो अठारह आएगा, एक और आठ जोड़ करके नौ होगा। उस तरह से आपका यहाँ पर चार लिखना चाहिए। तो अगर हम यहाँ चार लिखते हैं तो इस जगह पर छः लिखेंगे तब यहाँ जाकर के चार हो जाएगा। नौ से विभाजित कीजिएगा, नौ गुना छः चौवन, और फिर ये नौ कट जाएगा। तो यहाँ छः होना चाहिए, तो यहाँ पर आपका छः में दो, एक मिनट, यहाँ पर आपका चार आना चाहिए। तो ये दो और दो जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा चार। अब इस केस में five A minus two B, five A minus two B है तो ए का वैल्यू दो है, फाइव ए हो गया ये, और माइनस टू बी है तो बी का वैल्यू आपका चार है। तो दस में से आठ घटेगा, ये आंसर होगा दो, ये बनेगा दो। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, तीन मित्र ए बी और सी एक वृत्ताकार स्टेडियम के गिर्द एक ही बिंदु से एक साथ दौड़ना आरंभ करते और वे एक चक्कर क्रमशः 24 सेकंड, 36 सेकंड और 30 सेकंड में पूरा करते। तो कितने समय के बाद वो प्रारंभिक बिंदु पर पुनः मिलेंगे? इस जगह पर पुनः बिंदु मिलने का अर्थ है कि इन लोगों का ये जो टाइम है इसका अगर हम एलसीएम लेंगे तो फिर यहाँ पर आएगा चौबीस, छत्तीस और तीस का एलसीएम लेना है। तो ठीक है, बेसिक प्रोसेस है, उससे आप भाग देकर के काम कर लेते हैं। लेकिन जब एलसीएम ऐसे में लेना हो तो अगर हम छत्तीस की बात करें, इनमें सबसे बड़ा नंबर, उसमें चौबीस नहीं आपका जाएगा, छत्तीस का टेबल पहाड़ा पढ़ना शुरू करेंगे तो छत्तीस का बहत्तर, बहत्तर में चौबीस छिप जाएगा। अब रहा बहत्तर आपके पास, बहत्तर तीस से विभाजित होगा नहीं, तो इस केस में ना ये पाँच का मल्टीपल है, इसमें प्राइम नंबर आपका पाँच है, तो आप बहत्तर को सीधा पाँच से गुना कर दीजिए। बहत्तर को पाँच से गुना करेंगे आप, तो ये वैल्यू जो आपका होगा वह तीन सौ साठ। चौबीस सेकंड, छत्तीस सेकंड और तीस सेकंड में ये पूरा करते हैं तो कितने समय के बाद ये प्रारंभिक बिंदु पर मिल जाएंगे। तो ये जो चौबीस वाला आदमी होगा ना, ये यहाँ पर पंद्रह राउंड लगाएगा, ये दस राउंड लगाएगा और ये बारह राउंड लगाएगा, और तीनों यहाँ पर फिर आकर के मिल जाएगा। तो ये तीन सौ साठ सेकंड की बात करते हैं। तीन सौ साठ सेकंड को हम फिर साठ से अगर भाग देंगे तो ये आपका छह मिनट हो जाएगा।
छः मिनट के बाद ये लोग पुनः प्रारंभिक स्थान पर आ जाएंगे। 20 मीटर लंबे तार को इस प्रकार दो भागों में विभक्त किया गया कि एक भाग की लंबाई दूसरे भाग की लंबाई का दो बटा तीन। तो दूसरे भाग की लंबाई मान लीजिए एक भाग का थ्री एक्स होता है, तो दूसरे भाग की लंबाई जो है ये इसका दो बटा तीन, दो बटा तीन का मतलब ये टू एक्स होगा, इसका जो है वो दो बटा तीन हो गया। तो हम यहाँ पर इमेजिनिंग करने में हम x नहीं माने, अपनी सुविधा के लिए हम यहाँ पर थ्री ले लिए, कारण है कि उसका टू बाई थ्री करना है तो डिनोमिनेटर जो है वो थ्री है, तो इमेजिन हम थ्री एक्स किए, उसका दो बटा तीन जो हुआ टू एक्स हुआ, तो टोटल हो गया फाइव एक्स। फाइव एक्स बराबर बीस होता है, तो x का वैल्यू चार हुआ, तो चार गुना बारह और चार गुना दो आठ। तो इस केस में लंबे टुकड़े की लंबाई जो हो गई वह बारह मीटर की हो गई। इस तरीके से आप इसको सॉल्व करें। गणतंत्र दिवस पर 450 बच्चों में एक समान मिठाई बांटी जानी थी, परंतु उस दिन 150 बच्चों की अनुपस्थिति रहने के कारण प्रत्येक बच्चे को तीन अतिरिक्त मिठाइयां मिल गईं। देखिए, अगर शुरू में मान लो एक्स बच्चा था और हर एक को वाई मिठाई प्राप्त होनी थी तो टोटल मिठाई 450 होता, लेकिन उस दिन 150 बच्चे एब्सेंट हुए, एक्स माइनस एक सौ पचास, और यहाँ पर प्रत्येक बच्चे को तीन मिठाई ज़्यादा मिल गया, तो y प्लस थ्री हो गया। तो ये आपका y प्लस थ्री हो गया और ये मिलकर के आपका जो है वह 450 था। तो आप चाहें तो इस तरीके से भी काम कर सकते हैं, ये आप मल्टीप्लाई करके काम कर लेंगे, इससे आपका आंसर तैयार हो जाएगा। ये एक्स वाई होगा, वो थ्री एक्स होगा, ऐसे करते हुए काम करेंगे। लेकिन इस तरीके से अगर हम लेकर के चलते हैं तो समय ज़्यादा लग जाता है। तो इस केस में कहा कि तीन अतिरिक्त मिठाई मिलनी है 150 बच्चे का, तो वो 150 बच्चे का ही तीन अतिरिक्त मिठाई सबको मिल गया। तो इस केस में प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाइयाँ मिली, अभी के केस में आपको बतलाना हो। बच्चे रह गए यहाँ जो है डेढ़ सौ बच्चे अगर घट जाएंगे, 450 बच्चे थे तो यहाँ पर आपके पास 300 ही बच्चे रह जाएंगे, और 300 बच्चे को मिलना है, 450 बच्चा टोटल था। फिर से 450 बच्चे हैं, 450 बच्चों को मान लीजिए एक्स मिठाई देनी थी, ये टोटल मिठाई होगा। लेकिन अब जो रहा वो आपके पास 150 बच्चा अनुपस्थित हो गया तो 300 बच्चा ही बचा, और मिठाई जो इन लोगों को मिलना था वो सबको तीन मिठाई ज़्यादा मिल गया। तो शुरू में आपका था 450x और बाद में हो गया 300x प्लस नौ। तो अगर हम इस तरह बुला लेंगे तो 150x ये बराबर 900, x का वैल्यू 6 हो जाए, x का वैल्यू 6 हो गया। तो प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाइयाँ मिली, तो अभी 6 मिठाई मिल गई, यानी टोटल आपके पास 1800 मिठाई था।
आपके पास टोटल जो था वह 1800 मिठाई था उस केस में, अभी 300 के हिसाब से 6 मिल गया यहाँ पर आपको, अतिरिक्त मिल गया उस केस में। जब x, यहाँ x का वैल्यू 6 आया तो x का वैल्यू 6 का मतलब है शुरू में इन लोगों को 6 मिलना था, लेकिन अब जो हुआ वो तो ये मिल गया, तो 6 प्लस तीन क्या हो गया, ये आपका 9 मिठाई तैयार हुआ। यानी अभी के पेज में सबको 9 मिठाई, 2700 मिठाई था, 450 बच्चों को 450 गुना 6 मिला, बाद में 300 गुना 9 हो गया, ये 2700 आ गया। 600 रुपया को एबीसी में इस प्रकार वितरित करना है कि ए के भाग क्या दो के दो बटा पाँच से चालीस रुपया अधिक, बी के भाग के दो बटा सात से बीस रुपया अधिक तथा सी के भाग के नौ बटा सत्रह से दस रुपया अधिक, सभी बराबर हैं। तो ए का भाग कितना होगा बतलाओ। अब देखिए इस क्वेश्चन को अगर इक्वेशन बना करके आप वहां चलिएगा तो आपका आंसर देने में बहुत समय लग जाएगा, ज्यादा समय लग जाएगा उस केस में। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने में करना क्या चाहिए, एकदम एक्सट्रीम दोनों ऑप्शन है नहीं लीजिए। क्या कीजिए, ये दोनों में से कोई उठाइए, 180 और 140 नहीं लें, कोई भी एक, इसमें क्या होगा दो अटेम्प्ट लेना पड़ेगा। मान लीजिए हम 160 से चलेंगे, अगर 160 से चले और ये मुझे लगा कि नहीं मेरा आंसर नीचे रह गया, कम हो गया, तो हम 180 पर चेक कर लें। और अगर 160 से चले और लगा कि नहीं आंसर ज़्यादा हो गया, तो आइडिया हो जाएगा कि बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हो गया, तब 140 पर चेक कर लेंगे। लगेगा थोड़ा सा अधिक हो गया तो हम 150 पर चेक कर लेंगे। तो इस केस में ना आप 160, 150 इन दोनों में से किसी एक को चेक कर लेते हैं। तो अगर हम 150 को चेक करते हैं, कहते हैं कि ए को 150 मिला, इसका दो बटा पाँच की बात करेंगे तो 150 का दो बटा पाँच जो होगा वह 60 होगा, और 40 रुपया अधिक की बात करेंगे तो ये 100 रुपया होगा। तो इसके लिए हम 100 रुपया लेते हैं। बी के भाग का दो बटा सात से 20 रुपया अधिक, तो ये 20 रुपया अधिक हो जाएगा आपका, और वह दो बटा सात होगा। तो ये 20 रुपया इसमें 100 में पहले कम कर देंगे, क्योंकि दोनों बराबर होना चाहिए। इधर का ये वाला पोर्शन ये बी वाले के पोर्शन के 100 के बराबर ये भी होना चाहिए। तो 100 में से क्या करते हैं, पहले हम 20 कम कर देंगे, 80 आया, दो भाग बराबर 80, तो एक भाग बराबर 40, तो सात भाग बराबर आपका 280। तो अगर आप इसको देखिए 280 का अगर दो बटा सात लेते हैं तो ये 80 हो जाएगा, और 20 रुपया और इसमें आप ऐड कर देते हैं ये 100 रुपया हो जाएगा। सबको 100-100 रुपया बराबर आना चाहिए। अब ये क्या करते हैं, 100 को सी से चेक करते हैं, 10 कम कर देते हैं, तो 10 कम करेंगे तो 90 होगा, 9 भाग बराबर 90 तो एक भाग बराबर 10, तो सी का वैल्यू 17 भाग हो गया 170, यह 170 हो गया। इस केस में अगर आप इसको ऐड करते हैं।
ये नब्बे हो गया, दस रुपया ऐड कर ये सौ हो गया। इस केस में आप देखिए, ए के पास एक सौ पचास रुपया, बी के पास दो सौ अस्सी रुपया और सी के पास एक सौ सत्तर रुपया। इनको जोड़ दीजिए, अट्ठाईस, सत्रह, पैंतालीस और पंद्रह, साठ, सौ रुपया टोटल आ गया। तो ये रहा आपका छह सौ टोटल। रोहित कुछ निश्चित दिनों से यात्रा पर निकला, उसके पास छत्तीस सौ रुपया खर्च करने के लिए। अपनी यात्रा की अवधि में चार दिन और बढ़ा दिया तो उसने अपना खर्च तीस रुपया प्रतिदिन कम करना पड़ा। वह कितने दिन की यात्रा पर निकला? देखिए, अगर मान लो वो एक्स दिन था और प्रत्येक दिन वो खर्च जो करता था वह वाई था, तो एक्स गुना वाई जो आपका था ये बराबर था छत्तीस सौ, लेकिन चार दिन और बढ़ा दिया तो निश्चित रूप से ये खर्च को कम करना पड़ेगा, तभी उतना दिन में आपका काम होगा, तो ये तीस घटा देगा। तो क्वेश्चन यह था कि वह कितने दिन की यात्रा पर निकला था बतला दो। तो यहाँ पर आप ऑप्शन का हेल्प ले लीजिए। वैसे ये इक्वेशन आपके पास तैयार है, आप इससे भी काम कर सकते थे, लेकिन अब इक्वेशन सॉल्व करने में x का वैल्यू अगर हम लेते हैं छत्तीस सौ बटा वाई हो जाएगा, तो यहाँ पर छत्तीस सौ बटा वाई सेट कर देंगे और तब उससे फिर आप सॉल्व करेंगे तो वो आपका सॉल्व होगा। या y का वैल्यू आप लीजिए छत्तीस सौ बटा एक्स होगा, यहाँ छत्तीस सौ बटा एक्स लेकर के आप काम कर लेते हैं। अगर वो ऑप्शन से फिर शुरू करते हैं, इक्कीस, अठारह, उन्नीस और बीस है आपके पास, तो इस केस में यह ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर का वैल्यू छत्तीस सौ है, तो ये इक्कीस और उन्नीस से कटेगा नहीं, विभाजित होगा नहीं, तो इस जगह पर अठारह और बीस से विभाजित होता। तो अगर वह बीस से लेकर के चलता और एक सौ अस्सी दिनों की बात करता, कितने दिन की यात्रा पर निकला था, तो एक सौ अस्सी, बीस दिन के लिए आया, एक सौ अस्सी रुपया से चलता, उस केस में वहां पर वो तीन सौ साठ, छत्तीस सौ रुपया होता। लेकिन अगर वो चार दिन और बढ़ा दिया, चौबीस दिन चला और यहाँ तीस रुपया कम कर दिया, तो यहाँ तीस कम करेगा तो एक सौ पचास हुआ, चौबीस गुना एक सौ पचास, ये भी आपका छत्तीस सौ हो गया। तो यहाँ पर अगर वो चार दिन बढ़ा देता है तो यहाँ तीस दिन उसमें कमी हो जाए, ये आपका बीस में सेट करेगा। अगर बीस में नहीं सेट करता तो अठारह अगर आप लेते तो चार दिन घटने पर चौदह होता, चौदह तीन सौ साठ, छत्तीस सौ में चौदह से पूरी तरह डिविजिबल नहीं हो पाता। इस कारण से हम लोग बीस से सेट किए और ये आपका सेट हो गया, आंसर बन गया। इसलिए बहुत सारा क्वेश्चन ऑप्शन का हेल्प लेकर के भी बनाया जाता है।
किसी दफ्तर में काम करने वालों का एक बटा तीन भाग स्त्री, ये टोटल है। इसमें वन बाई थ्री जो है वह फीमेल है, तो हम इसमें कोई नंबर मानकर चलेंगे। बाद में देखते हैं कि one by three, three by four ऐसे करके आता है। तो सौ में वन बाई थ्री फ्रैक्शन होगा, तीन सौ लेंगे या तीन सौ का मल्टीपल ले लेंगे, नौ सौ लेते हैं। नौ सौ का वन बाई थ्री भाग स्त्रियां हैं, यानी सौ जो है वह फीमेल है, इधर फीमेल हो गई। इसके बाद कहा गया आधी स्त्रियां विवाहित हैं, तो नौ सौ लिया, नौ सौ का हम तीन सौ ले लिए फीमेल, वन बाई थ्री। आधी स्त्री इसमें विवाहित है, एक सौ पचास मैरिड है। विवाहित स्त्रियों का एक बटा तीन भाग, तो एक बटा तीन भाग बच्चों, पचास हो गया इसके पास बच्चे हैं, यहाँ पर सौ हो गया, नहीं है बच्चे। यदि पुरुषों की संख्या का तीन बटा चार भाग, तो यहाँ हो गया इतना, चार से भाग देंगे तो ये चार सौ पचास हो गया, तीन बटा चार भाग। विवाहित है, ये विवाहित हो गया। विवाहित पुरुषों का दो बटा तीन भाग, तो इसका तीन भाग हो गया तीन सौ। पुरुष बच्चे वाले हैं तो इतना हो गया बच्चे वाले हैं। तो टोटल बच्चों की संख्या तीस प्लस पचास, टोटल व्यक्ति जिनके बच्चे हैं वह साढ़े तीन सौ, और यहाँ हम नौ सौ लेकर के चले थे। तो इसके बाद हमारे पास जो बच गया वह पाँच सौ पचास बच गया। नौ सौ माइनस तीन सौ पचास बराबर पाँच सौ पचास। तो काम करने वालों का कितना भाग निसंतान है, तो ये पाँच सौ पचास हो गया, और टोटल हमने लिया था नौ सौ। तो जीरो काट दीजिए, पाँच से कटेगा ग्यारह बार, ये अठारह। आंसर हो गया ग्यारह बटा, ये था आपका आंसर। पचपन किताबें एक दुकान से दस सौ बीस रुपया में और साठ किताबें दूसरी दुकान से बारह सौ अस्सी में खरीदी। उसने प्रति पुस्तक की औसत कीमत क्या अदा की बतला दो। सिंपल है, पचपन को पचपन एक दुकान से दस सौ बीस रुपया में लिया और साठ जो है वह दूसरे से बारह सौ अस्सी में लिया। इस केस में टोटल जो किताब था पचपन और साठ एक सौ पंद्रह, और पैसा खर्च किया दस सौ बीस और बारह सौ अस्सी, बाईस और एक सौ, तो तेईस सौ रुपया खर्च करता है और एक सौ पंद्रह, ये हो गया बीस, यानी औसत जो है मत वह बीस रुपए की थी। चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत सत्ताईस है। देखिए एक क्वेश्चन बना करके तो बहुत आराम से काम हो जाए, लेकिन अगर मान लो चार क्रमागत सम संख्या लेते हैं, बराबर दूरी पर चला और उसमें औसत कहा जाता है, तो ये बीच में यहां रहेगा औसत।
चार क्रमागत सम संख्या उधर भी बराबर चाहिए, इधर भी बराबर चाहिए, औसत बीचों बीच आएगा। इनका औसत जो है वह सत्ताईस है। तो क्वेश्चन सोचिए, अगर ये सत्ताईस है और ये चार क्रमागत सम संख्या है, इस तरफ छब्बीस और इधर अट्ठाईस होगा, यहाँ पर तीस हो जाएगा और यहाँ चौबीस होगा। ऐसे आपका बन जाता है इस तरीके से। ये चार क्रमागत हो गया, औसत सत्ताईस है। उस बेसिस में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो आप उत्तर देते ये तीस है। आप ऐसे चलते सबसे बड़ी संख्या x है, फिर x minus two है, फिर x minus four है, फिर x minus six है। सबसे बड़ा अगर x मानेंगे तो ऐसे घटते क्रम में जाएगा। इनका जोड़ जो आपका होता है वो सत्ताईस गुना चार, औसत सत्ताईस है तो ये एक सौ आठ होता है। एक दो तीन चार, चार बार x हो गया, दो चार दो छः और छः बारह, माइनस बारह बराबर एक सौ आठ होगा। तो फोर एक्स बराबर एक सौ बीस हो जाएगा, बारह उधर चला जाएगा। x का वैल्यू आपका यहाँ तीस था। आप इस तरीके से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। ये मेथड भी आपका रहता, नहीं तो ये मेथड सिंपल वे में रहता है। जब चार क्रमागत लेंगे और औसत की बात करते हैं तो औसत हमेशा बीच में आता है, आधा उधर आधा इधर चला जाएगा। तो उस केस में आपका 27 अगर बीच में आया तो अगल बगल की संख्या 26 और 28, तो अगला जो बड़ा वाला होगा वह सम संख्या में 30 होगा। चार वर्ष बाद ए और बी की आयु का अनुपात पाँच सात है। मान लो अभी आयु एक्स और वाई है, तो चार वर्ष के बाद अगर चलेंगे तो एक्स प्लस फोर हो जाएगा और ये वाई प्लस फोर होगा, ये बराबर फाइव बाई सेवन होगा। और छह वर्ष के बाद इसका जो आयु का अनुपात होगा वह आपका ग्यारह पंद्रह का है। तो ग्यारह पंद्रह अगर आप ऐसे चलते हैं, देखिए जो बेसिक मेथड है उसके अनुसार अगर चलेंगे तो ये तरीका, दो इक्वेशन आपका एक्स और वाई के फॉर्म में आएगा और उससे आंसर बनेगा, लेकिन नहीं बनाएंगे। जब तरीका आप कॉन्सेप्ट सीख चुके रहते हैं तो ये इस तरीके से हम लोग नहीं काम करेंगे। देखिए चार वर्ष के बाद का अनुपात बोलता है पाँच सात का, और ये फिर बोलता है इसके बाद जो अनुपात होता है वह ग्यारह और पंद्रह, छह वर्ष के बाद। तो यहां से जो भी देखिए, यहां से दो वर्ष का बढ़ा, ये चार वर्ष के बाद था और ये आपका छह वर्ष के बाद। अंतर यहां से अगर देखते हैं तो छह यूनिट इधर है आपका, पांच छह ग्यारह आता है, और इस तरफ जो आपका है यहाँ पर, और यहाँ जो अंतर आ रहा है वो आठ का अंतर आ रहा है, और इसका जो है ना दो साल का ही अंतर है इस केस में। यहाँ दो साल के अंतर पर आपका पांच सात का और ग्यारह पंद्रह। आप इस इक्वेशन से सॉल्व करके आप काम कर सकते हैं। ऑप्शन का यूज कर लीजिए। वर्तमान आयु ज्ञात करो वो कितना होगा। आप इसको ऑप्शन कैसे पकड़ते हैं वो देखिए। अगर हम ए का आयु चार जोड़ेंगे तो पांच से कटने वाली संख्या होनी चाहिए, और जब छह जोड़ेंगे तो ग्यारह से कटने वाली संख्या होनी चाहिए। तो सोलह में पाँच, सोलह में चार जोड़िएगा तो ये पाँच से कटेगा बीस हो जाएगा, और सोलह में छह जोड़ेंगे तो आपका बाईस होगा जो ग्यारह से विभाजित होगा। इस केस में अगर पंद्रह को लेंगे, चार जोड़ेंगे तो उन्नीस होगा, वो पाँच से नहीं विभाजित होगा। अठारह में चार जोड़ेंगे बाईस होगा, पाँच से नहीं विभाजित होगा। चौदह में चार जोड़ेंगे अठारह होगा, पाँच से नहीं विभाजित होगा। आपका ये आंसर था सोलह साल और चौबीस साल। तो चाहिए सोलह और चौबीस, चार वर्ष के बाद ये बीस होगा और अट्ठाईस होगा, ये चार से आपका विभाजित होगा पाँच सात का। छः वर्ष के बाद आएंगे तो बाईस हो जाएगा और ये वैल्यू जो छः जोड़ेंगे तीस हो जाएगा, ये दो से कट जाएगा, ये आपका ग्यारह और ये पंद्रह हो। तो इसमें ना ऑप्शन का हेल्प लेते हैं, ऐसे इक्वेशन बना करके आप नहीं काम करते हैं। एक तरीका रहता है इस तरीके से सॉल्व करना, एक आपका रहता है कभी कभी यहाँ बढ़ेगा, इक्वल अगर बढ़ता है तो वहीं से सॉल्व कर लेते हैं। लेकिन सबसे आसान होता है कि जब पढ़िए तो कितना जोड़ेंगे तो इतना से कटना चाहिए, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, चार जोड़ेंगे तो पाँच से कटना चाहिए और छः जोड़ेंगे तो ग्यारह से कटना चाहिए। आप यहाँ चाहें तो इसका भी हेल्प लेते, अगर हम बी बनाते, चार जोड़ेंगे तो सात से कटना चाहिए, चौबीस चार अट्ठाईस, और छः जोड़ेंगे तो पंद्रह से कटना चाहिए, चौबीस छः तीस। ये आपका कोई भी एक चीज चेक करके आंसर दे। रोहन की आय में दस परसेंट की कमी कर दी गई, उसकी आय को पूर्व स्तर पर लाने के लिए हेतु नई आय में कितने प्रतिशत वृद्धि करनी होगी? दस परसेंट कम कर देंगे तो नब्बे आ जाएगा, ये इसका आपका दस परसेंट कम कर दिया। अब नब्बे को पुनः सौ करना है तो नब्बे में दस बढ़ा देंगे तो सौ हो जाएगा। तो ये दस जो है वो नब्बे का कितना परसेंट होता है, आपको ये सॉल्व करना था। तो ये आपका दस परसेंट से ऊपर हो जाएगा, नौ होगा, तो उस केस में ऑप्शन का हेल्प लीजिए, क्या आएगा ग्यारह पूर्णांक एक बटा परसेंट का। किसी निर्माता ने एक वस्तु का अंकित मूल्य पचास रुपया निर्धारित किया। तो देखिए एक होता है कॉस्ट प्राइस, इस पर एक कुछ भी प्रॉफिट लेकर के मार्क्ड प्राइस, अंकित मूल्य, और फिर यहाँ पर कुछ छूट देता है और उस पर बेचता है, तो ये होता है सेलिंग प्राइस। किसी निर्माता ने एक वस्तु का अंकित मूल्य पचास रुपया निर्धारित किया, ये पचास रुपया बीस परसेंट का बट्टा देकर बेच दिया। बीस परसेंट यानी इसमें बीस परसेंट लेंगे तो दस रुपया कम करके यानी चालीस रुपया में बेच दिया। यदि उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ तो अब सोचिए यहां से वो पच्चीस परसेंट का लाभ लेता है, तो अगर यहां पर हम हंड्रेड एक्स मानेंगे, पच्चीस परसेंट का मतलब एक सौ पच्चीस एक्स, रेशियो वाइज पच्चीस गुना चार, पच्चीस गुना पाँच, यानी पाँच भाग बराबर चालीस रुपया, तो चार भाग बराबर बत्तीस रुपया। इस तरीके से सॉल्व करते ये बत्तीस रुपया हो जाता।
पंद्रह क्वेश्चन आया था उस एग्जामिनेशन में, फिफ्टीन आपका ऐसे है। ए और बी मिलकर के किसी काम को बारह दिन में पूरा करते हैं। ए और सी मिलकर के उसी काम को पंद्रह दिन में, बी और सी मिलकर के उसी काम को बीस दिन में पूरा करते हैं। दिन को यहाँ लिखना चाहिए बारह, पंद्रह और बीस, ये आपका आया। इनका एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम लेने का तरीका होगा, सबसे बड़ा नंबर लीजिए, यहाँ सबसे बड़ा नंबर बीस है, उसका टेबल पहाड़ा पढ़ना शुरू कीजिए। बीस, बीस दूना चालीस, बीस दिया साठ, साठ में बारह भी आ जाएगा, पंद्रह भी आ जाएगा, ये साठ हो गया। ये होता है कुल कार्य, जितना काम आप करते हैं वो। देखिए बारह दिन में साठ काम करता है तो एक दिन में पांच काम, ये उसकी क्षमता, कितना वो काम करता है ये उसका रहेगा। ये पांच काम, ए और बी मिलकर के एक दिन में पांच काम, पंद्रह गुना चार साठ, ए और सी मिलकर के एक दिन में चार काम और बी और सी मिलकर के एक दिन में तीन काम। इससे क्या होता है कि एफिशिएंसी को भी अगर बढ़ाना घटाना होता है, हम यहीं पर बढ़ा घटा सकते हैं। काम को बढ़ाना घटाना होगा, हम यहीं पर काम कर सकते हैं। अब अगर हम इनको जोड़ें तो पाँच चार नौ और तीन बारह काम होगा। बारह काम में ए दो बार आ जाएगा, बी दो बार आ जाएगा, सी भी दो बार आ जाएगा, यानी इनका स्ट्रेंथ बारह काम होता तो इस तरीके से होता। इन क्वेश्चन है ए बी और सी मिलकर उसी कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो यहाँ पर ट्वाइस है जो बारह काम करेगा। अगर ए बी सी का ट्वाइस हटा दो तो ये छह काम करेगा एक दिन में, और साठ काम करना था इन लोगों को दस दिन, छह गुना दस बराबर ये साठ हो गया, तो ये लोग दस दिन समय लेते। ये आपका आंसर। इससे क्या होता है, इस मेथड से बनाने से ना कहीं पर भी कोई परिवर्तन करना हो, एफिशिएंसी बदलना हो, कहता है बीमार पड़ गया, बीस परसेंट घट गया, यहीं पर से बीस परसेंट घटा देंगे। काम को दुगना करना है, काम को आधा करना है, आप यहां से काम। तो ये आपका पंद्रह क्वेश्चन आया था मैथ सेक्शन में और दस क्वेश्चन आया था Reasoning सेक्शन में हाई कोर्ट वाली परीक्षा में। अगले दिन हम लोग दस क्वेश्चन जो Reasoning वाला सेक्शन है वो कवर, आज यहीं तक।